दोस्तों एग्जाम में रंगों की प्रॉपर्टी से संबंधित क्वेश्चन कई बार पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि निम्न में से किस रंग की तरंग दैर्ध्य अधिक है, किस रंग की ऊर्जा अधिक है, या फिर किसी रंग का फैलाव अधिक है। इन सभी के आंसर देने के लिए एक छोटी सी ट्रिक है जिसे हमने बचपन में स्कूल में कई बार सुना है। ट्रिक का नाम है vibgyor. इस ट्रिक में दोस्तों वी फोर वॉयलेट होता है यानी कि बैंगनी रंग होता है, आई फोर इंडिगो यानी कि नीला रंग होता है, बी फोर ब्लू यानी कि आसमानी रंग होता है, जी फोर ग्रीन यानी कि हरा रंग होता है, वाई फोर येलो यानी कि पीला रंग होता है, ओ फोर ऑरेंज यानी कि नारंगी रंग होता है और आर फोर रेड यानी कि लाल रंग होता है। और दोस्तों इस ट्रिक में बैंगनी रंग की जो एनर्जी होती है यानी कि ऊर्जा होती है वो अधिकतम होती है, ये हमको याद रखना है। इसके बाद जैसे जैसे इस ट्रिक में हम नीचे की तरफ जाते हैं एनर्जी का मान कम होता जाता है और लाल रंग के लिए जो एनर्जी होती है वो सबसे कम होती है। यानी कि दोस्तों इंडिगो रंग की जो एनर्जी होती है वो वॉयलेट रंग से कम होती है और ब्लू रंग की जो एनर्जी होती है वो इंडिगो से कम होती है। जैसे जैसे नीचे जाते हैं एनर्जी का मान कम होता जाता है। और दोस्तों फिजिक्स में एक रिलेशन है E is equals to H C upon lambda. Lambda इसमें तरंग दैर्ध्य है दोस्तों, यानी कि एनर्जी जो होती है वो तरंग दैर्ध्य के व्युत्क्रमानुपाती होती है। मतलब कि एनर्जी जैसे जैसे कम होती जाती है लैम्डा का मान बढ़ता जाता है, या फिर एनर्जी जैसे जैसे बढ़ती जाती है तरंग दैर्ध्य का मान कम होता जाता है। अब दोस्तों बैंगनी रंग के लिए एनर्जी का मान मैक्सिमम है तो इसके लिए जो तरंग दैर्ध्य होगी वो मिनिमम होगी, क्योंकि एनर्जी जैसे जैसे बढ़ती जाती है वो तरंग दैर्ध्य कम होती जाती है। और दोस्तों इस ट्रिक में ऊपर से जैसे जैसे नीचे जाते हैं लैम्डे के मा-, लैम्डा के मान में वृद्धि होती जाती है, यानी कि तरंग दैर्ध्य का मान बढ़ता जाता है। यानी कि वॉयलेट रंग का जो तरंग दैर्ध्य होता है वो मिनिमम होता है और लाल रंग का जो तरंग दैर्ध्य होता है वो मैक्सिमम होता है। इसके बाद दोस्तों डिस्पर्सन यानी कि किसी भी रंग का फैलाव कितना होता है, तो इसके लिए डिस्पर्सन जो होता है वो एनर्जी के प्रोपोर्शनल टू होता है, यानी कि जैसे जैसे एनर्जी का मान बढ़ता जाता है डिस्पर्सन का मान भी बढ़ता जाता है। अब दोस्तों बैंगनी रंग के लिए एनर्जी का मान मैक्सिमम होता है तो डिस्पर्सन भी इसका मैक्सिमम होगा, यानी कि बैंगनी रंग का फैलाव सबसे अधिक होता है। अब दोस्तों जैसे जैसे ऊपर से नीचे आते जाते हैं एनर्जी के मान में कमी आती जाती है, यानी कि डिस्पर्सन का मान भी घटता जाता है। यानी कि लाल रंग के लिए जो डिस्पर्सन होगा यानी कि फैलाव होगा वो सबसे कम होगा। तो इससे दोस्तों इस ट्रिक से हमने एनर्जी, तरंग दैर्ध्य और फैलाव इन तीनों के बीच में रिलेशन देखा है। इससे कई क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। इस ट्रिक को अगर आप याद कर लेंगे तो इनसे संबंधित हर एक क्वेश्चन आप आसानी से कर पाएंगे। दोस्तों इस ट्रिक पर आधारित कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं जो सरकारी एग्जाम में अक्सर करके पूछे जाते हैं।
क्वेश्चन नंबर एक, निम्न में से किस रंग की तरंग दैर्ध्य अधिकतम होती है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी लाल रंग हो जाएगा। और दोस्तों हमने ट्रिक पढ़ी थी vibgyor, इसमें बैंगनी रंग की जो ऊर्जा होती है वो अधिकतम होती है, ऊपर से नीचे जाने पर एनर्जी का मान कम होता जाता है और लाल रंग के लिए ऊर्जा मिनिमम हो जाती है। और दोस्तों बैंगनी रंग के लिए जो तरंग दैर्ध्य होती है वो मिनिमम होती है और ऊपर से नीचे जाने पर तरंग दैर्ध्य के मान में वृद्धि होती जाती है और लाल लाल रंग के लिए जो तरंग दैर्ध्य होती है वो अधिकतम होती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन डी लाल रंग हो जाएगा, यानी कि लाल रंग की तरंग दैर्ध्य अधिकतम होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, निम्न में से किस रंग की ऊर्जा सबसे कम होती है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी लाल रंग हो जाएगा, यानी कि दोस्तों निम्न में से लाल रंग की ऊर्जा सबसे कम होती है। हमने दोस्तों ट्रिक में अभी देखा था vibgyor, इसमें बैंगनी रंग के लिए ऊर्जा का मान अधिकतम था और लाल रंग के लिए ऊर्जा का मान सबसे कम था, क्योंकि ऊर्जा जो होती है वो ट्रिक में ऊपर से नीचे जाने पर कम होती जाती है और लाल रंग के लिए ऊर्जा का मान मिनिमम होता है। नेक्स्ट है question number three, traffic signals में या खतरे के निशान के लिए लाल रंग का प्रयोग क्यों किया जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए तरंग दैर्ध्य अधिकतम होती है हो जाएगा। दोस्तों लाल रंग के तरंग दैर्ध्य के लिए लैम्डा का मान यानी कि तरंग दैर्ध्य का मान सबसे अधिक होता है, एनर्जी का मान यानी कि ऊर्जा का मान मिनिमम होता है और डिस्पर्सन यानी कि फैलाव का मान सबसे कम होता है। अब दोस्तों डिस्पर्सन मिनिमम होने के कारण और तरंग दैर्ध्य अधिकतम होने के कारण लाल जो रंग होता है वो अधिकतम दूरी कवर करता है, इसलिए इसे दूर से ही आसानी से देखा जा सकता है। इसलिए ट्रैफिक लाइट्स में या खतरे के निशान के लिए लाल रंग का उपयोग किया जाता है ताकि इसे दूर से देखा जा सके और उपयुक्त बचाव किया जा सके। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, श्वेत प्रकाश को जब प्रिज्म से गुजारा जाता है तो किस रंग का फैलाव सबसे अधिक होता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए बैंगनी रंग हो जाएगा। दोस्तों श्वेत प्रकाश जो होता है वो सात रंगों से मिलकर बना होता है। ये सात रंग vibgyor में समाहित हैं। बी फॉर वॉयलेट होता है, I for indigo, B for blue, G for green, Y for yellow, O for orange और आर फॉर रेड रंग। यानी कि दोस्तों श्वेत प्रकाश जो होता है वो सात रंगों से मिलकर बना होता है। जब इसे प्रिज्म से पास किया जाता है तो यह सातों रंग में विभाजित हो जाता है और प्रिज्म से पास कराने के बाद बैंगनी रंग का जो डिस्पर्सन होता है वो मैक्सिमम होता है और लाल रंग का जो डिस्पर्सन होता है वो मिनिमम होता है, यानी कि फैलाव सबसे कम लाल रंग का होता है और वॉयलेट रंग का सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्न में से किस रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है? दोस्तों वैसे तो सातों रंग में बैंगनी रंग की तरंग दैर्ध्य जो होती है वो सबसे कम होती है और लाल रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होती है, परंतु इन चारों में अगर पूछा है तो नीले रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम हो जाएगी और पीले रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होगी। हमने ट्रिक में देखा था vibgyor में कि बैंगनी रंग की जो तरंग दैर्ध्य होती है वो मिनिमम होती है, सबसे कम होती है, और लाल रंग की जो तरंग दैर्ध्य होती है वो सबसे अधिक होती है। और ऊपर से नीचे जैसे जैसे जाते हैं तरंग दैर्ध्य के मान में वृद्धि होती जाती है। अब दोस्तों नीला यानी कि इंडिगो, ब्लू यानी कि आसमानी, ग्रीन यानी कि हरा और बाई फोर येलो यानी कि पीला। अब दोस्तों ऊपर से नीचे जाते हैं तो तरंग दैर्ध्य के मान में वृद्धि होती जाती है। इसका मतलब सबसे अधिक जो तरंग दैर्ध्य होगी इन चारों कलर में वो पीले रंग की होगी और सबसे कम जो तरंग दैर्ध्य होगी वो नीले रंग की होगी।
आशा करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, कमेंट करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दें तथा इसके साइड में जो बेल आइकन का बटन है उसे भी ऑन कर दें, जिससे आप हमारे लेटेस्ट वीडियो समय पर प्राप्त कर सकें। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।